आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, studyiq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम विलियम जोसेफ बर्न्स की बात करेंगे। विलियम जोसेफ बर्न्स की बात करें तो इन्हों इनको Joe Biden ने as CIA head appoint किया है। अब दोस्तों आपको पता ही है सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी जो अमेरिका की, ये जैसे हमारे आईबी है, रॉ है, वहां की इंटेलिजेंस एजेंसी को सीआईए बोला जाता है। बड़ी नोटोरियस है, सिविल वॉर इन्होंने कराए हैं, टेररिज्म को भी बढ़ावा दिया है। इनके हक में जो बात गई है, जो अमेरिका के हक में बात थी, वो सीआईए ने उसको ग्राउंड पे इंप्लीमेंट किया, तख्ता पलट कराए हैं। सीआईए काफी नोटोरियस रही है, लेकिन फिर भी काफी ज्यादा एफिशिएंट है। इन्होंने बोला कि रीजन में स्टेबिलिटी लाने के लिए हमको ऐसा करना पड़ा। आज तक हमने किसी भी डायरेक्टर की बात नहीं की, लेकिन हम William Burns की बात करेंगे जो कि डायरेक्टर बनने वाले हैं सीआईए। कौन है ये जिनको Joe Biden ने अपॉइंट किया है और कितना ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, हम इनकी बात क्यों कर रहे हैं? देखिए, हम इंटेलिजेंस एजेंसी की बात करें तो आईबी की वांट्स आई हैं, Test Series हमने निकाली है, लॉ स्कूल की, यूपीएससी, इन सब पे हैवी डिस्काउंट है, तो आप इनको मतलब ये Test Series को आप ले और आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इंस्टा पे मैं आ गया और रात आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। और अगर आप मुझसे वन टू वन इंटरेक्शन करना चाह रहे हैं तो आप मुझसे मिल भी सकते हैं, क्योंकि मैं अपडेट्स यहां पे डालूंगा। तो अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं Joe Biden, उन्होंने विलियम जे बर्न्स को सेक्रेटरी चुना है, सॉरी सेक्रेटरी क्या ना, हेड चुना है, डायरेक्टर। एक्चुअली सेक्रेटरी मैं इसलिए बोल रहा हूं, जब इनका इनके बारे में पढ़ रहा था ना, तो सेक्रेटरी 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 तो वही दिमाग पे और जबान पे मेरे है। तो सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, अमेरिका की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, अब इनका जो नॉमिनेशन है it is confirm by the senate, ठीक है। अब कौन है William Burns, सबसे पहले हमको यह जानना है। ये अमेरिकन फॉरेन सर्विस से 2014 में रिटायर हुए, यानी कि ये डिप्लोमेट रहे हैं। बता दूं कि 1990s में उन्होंने अपना करियर शुरू किया, 1996 से लेकर 1998 तक ये जो है एम्बेसडर रहे जॉर्डन में। 2001 से लेकर 2005 तक ये असिस्टेंट सेक्रेटरी रहे, जो नॉर्थ अफेयर्स थे, नॉर्थ ईस्टर्न अफेयर्स, वहां पे। फिर उसके बाद ये 2008 की 2006 में आप थोड़ा चेक कर लीजिएगा, मैं भूल गया हूं, ये रशिया के लिए भी अमेरिका की तरफ से एम्बेसडर रहे। उसके बाद ये एक्टिंग सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रहे और फिर ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बने 2014 तक। ये इन्होंने पोस्ट ली 2011 से 2014 तक, और 2014 में ये रिटायर हुए। अब आपको बता दूं, ही इज हाईली क्वालिफाइड, बहुत ही ज्यादा एजुकेटेड है। इन्होंने काफी इकोनॉमिक्स पे काफी थीसिस लिखी है। Presently he is the president of Carnegie Endowment for International Peace, ठीक है। दुनिया भर में ये थिंक टैंक आपको पता है ना क्या होते हैं, स्ट्रैटेजी रिपोर्ट ये सब देते हैं। तो इंटरनेशनल पीस कैसे आए, रिपोर्ट तैयार करते हैं ये। साथ ही साथ आप देख ही सकते हैं कि US deputy secretary of state भी रहे हैं। मैंने शायद मैंने शायद सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बोल दिया था, ये डेप्यूटी सेक्रेटरी। देखिए आपको पता ही है कि जैसे भारत में मिनिस्टर्स होते हैं, अमेरिका में मिनिस्टर्स नहीं सेक्रेटरी होते हैं, ठीक है। तो डेप्यूटी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रहे।
और पाँच यूएस प्रेसिडेंट्स के साथ इन्होंने काम किया है 30 साल। भैया 1990s में इन्होंने अपना करियर शुरू किया था। ट्रंप आए तो उन्होंने ईरान एग्रीमेंट, जो न्यूक्लियर डील थी जेसीपीओए जिसको बोला जाता था, उससे विड्रॉ कर लिया। बराक ओबामा अमेरिका को इस एग्रीमेंट में लेके आया था। ये एक तरीके से काफी पीसफुल था, क्योंकि आपको पता ही कि अमेरिका लगातार आरोप लगाता रहता कि इराक में, ईरान में ये न्यूक्लियर वेपन जो है वो आ, मतलब बना रहे हैं। तो जब से 1979 में जब से ईरान में रेवोल्यूशन आया है, आयतुल्लाह खोमेनी, वहाँ पे थियोक्रेसी है, ठीक है, वो पूरी धार्मिक देश हो गया है, तो वहाँ पे कट्टरपंथ है, तो वहाँ पे न्यूक्लियर वेपन्स बनाए जा रही है। अमेरिका का हमेशा से संदेह है, तो काफी सैंक्शंस लगाए हुए हैं ईरान पे। आपको बता दूँ कि मेरा आधे घंटे का शानदार शानदार सेशन है, वैसे मैंने 9 से 10 लेक्चर्स लिए हैं ईरान पे, आप जरूर देखिएगा, और उसमें न्यूक्लियर डील समझाई है। तो यहाँ पे काफी सैंक्शंस भी थे। अब जब डोनाल्ड ट्रंप आए तो उन्होंने बोला हम कुछ नहीं जानते न्यूक्लियर डील। देखिए William Burns जो हैं 2008 में इन्होंने बातचीत शुरू कर दी थी। 2013 में जब देखिए 2008 में जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे, तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश जब जा रहे थे तब William Burns ईरान के लोगों से बात कर रहे थे, वहाँ के ऑफिशियल से बात कर रहे थे। और 2013 में फाइनली हम देखते हैं जेक सुलिवन और William Burns, इन दोनों ने जो एग्रीमेंट ईरान से एग्रीमेंट जो साइन किया ना, सीक्रेट चैनल के थ्रू ऑफिशियल से मुलाकात की और फाइनली ईरान से एग्रीमेंट साइन किया। और हम ये देख रहे हैं कि ईरान भी बहुत खुश और अमेरिका भी बहुत खुश, क्योंकि ईरान के ऊपर से सैंक्शन हटे, ईरान अब काफी सुविधाएँ ले सकता था और अमेरिका को भी अब टेंशन नहीं थी कि न्यूक्लियर बॉम्ब बना रहे क्योंकि हम देख रहे हैं। तो इसीलिए, लेकिन जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप आए तुरंत उन्होंने इस न्यूक्लियर डील से हाथ पीछे खींच लिया। अब ये दोस्तों वर्ल्ड politics के लिए बड़ा खतरनाक था, क्योंकि पूरी दुनिया बोलती रही कि भैया ऐसा मत करो, अगर ऐसा करोगे ना तो बहुत दिक्कतें हो जाएँगी, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप तो अपनी ही सुनते हैं। अभी देखा आपने उन्होंने क्या किया, तो डोनाल्ड ट्रंप ने हाथ पीछे खींच लिया इस डील से। अब दोस्तों अगर 2020 में भी डोनाल्ड ट्रंप चुन के आ जाते, मैंने आपसे बोला था कि सर्वे में ये बताया गया, लेकिन बहुत लोग मुझे क्वेश्चन कर रहे थे, लेकिन मुझे पता था क्योंकि मैं ये न्यूज काफी ट्रैक करता था, मुझे पता था डोनाल्ड ट्रंप जिस तरीके के डिसीजंस ले रहे हैं ना वो अमेरिकन के लिए भी खतरनाक है। तो वहाँ पे जितने भी सर्वे होते थे या जो भी लोगों का राय ये रहती थी कि डोनाल्ड ट्रंप शायद ना जीते। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जब वापस लिया, अब Joe Biden आ गए, और Joe Biden ने पहले अपना स्टांस साफ कर दिया है कि भाई पेरिस डील में भी और ईरान से भी हम बातचीत करेंगे। तो ये इसलिए इतना सिग्निफिकेंट है क्योंकि जिस आदमी ने न्यूक्लियर डील अमेरिका और ईरान के बीच में साइन करवाई, अब वही CIA के डायरेक्टर हो गए हैं, हेड हो गए हैं। बहुत जबरदस्त है ये। यूरोपियन यूनियन, अमेरिका और यूनाइटेड नेशंस ने जो सैंक्शन साइन किए थे, जबरदस्त। अब दोस्तों 2015 में ये हुआ था, ठीक है, ये आपको पता ही है। मैंने बताया ना कि जेसीपीओए पे आप पूरा लेक्चर देखिएगा, मैंने एक एक चीज समझाई और study iq पे भी वो लेक्चर जो है वो अवेलेबल। अब जब ओबामा प्रेसिडेंट थे तो Joe Biden वाइस प्रेसिडेंट थे। आपको पता ही है ना कि जब बराक ओबामा प्रेसिडेंट थे, Joe Biden जो है वो वाइस प्रेसिडेंट थे। तो Joe Biden काम तो देख ही रहे थे। देखिए इनको रिटायर बहुत पहले ही हो जाना था। William Burns की बात करें तो इनको रिटायरमेंट इनका दो बार रोका गया। एक बार दोस्तों जॉन केरी और दूसरी बार बराक ओबामा मैंने रोका कि यार थोड़ा और काम कर लो, तुम बहुत बढ़िया काम कर रहे हो, तो दो बार। लेकिन फाइनली 2014 में ये रिटायर हो गए। इनका आखिरी काम यही था कि ईरान के साथ इन्होंने शांति वार्ता स्थापित कर ली थी। लेकिन उसके बाद फिर डोनाल्ड ट्रंप ने इनको मतलब विड्रॉ कर लिया। भैया इन्होंने बहुत सारे अवार्ड्स भी जीते हैं, ठीक है, मैंने बताया ना, इन्होंने सेंट जॉन्स कॉलेज से अपनी डिग्री ली है, पीएचडी किया है, एमफिल किया है, काफी जबरदस्त थीसिस लिखी है, किताबें लिखी है, तो हाईली इंटेलिजेंट है, इंटरनेशनल रिलेशन से इन्होंने अपनी डिग्री ली। अब देखिए, जब से William Burns गए हैं और डोनाल्ड ट्रंप आए हैं, William Burns लगातार क्रिटिकल रहे हैं। ट्रंप का जो एडमिनिस्ट्रेशन रहा है, जिस तरीके के डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज रही हैं, मेजर कासिम सुलेमानी, दोस्तों ये जब अब आपको पता ही है कि जब मेजर कासिम सुलेमानी को मारा, इनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है कासिम सुलेमानी की, बहुत मतलब लाखों लाखों लोगों से देख चुके हैं, आप देखिएगा। ये एक बड़ा ही खतरनाक स्टेप था। डोनाल्ड ट्रंप ने इनको उड़ा दिया, मिसाइल से उनको उड़ा दिया था, पिछले साल की बात है। तो यहां पे William Burns ने बोला कि देखो, हम जो हैं हम ईरान के साथ शांति स्थापित करना चाहते हैं, ठीक है, हम शांति स्थापित ऐसे करेंगे कि उनके सबसे बड़े लीडर को खत्म कर दिया। आपको पता ही है कि 1979 से ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड एक्टिव है, कुछ फोर्स के जो बहुत तगड़ी फोर्स है ईरान की, उसके ये लीडर थे कासिम सुलेमानी, और उनको उड़ा दिया। तो डोनाल्ड ट्रंप ने बोला था कि ये तो आतंकवादी है, ये तो आतंकवादी को मतलब बढ़ावा देता है। लेकिन दोस्तों इससे रिलेशन और खराब हो गए, क्योंकि जिस तरीके से ईरान और ज्यादा मुंह फुला के बैठ गया, ये डोनाल्ड ट्रंप के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं वाला कि ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ा। देखिए अमेरिका इतना ताकतवर है, उसको क्या ही फर्क पड़ेगा, लेकिन फिर भी दोस्तों इंटरनेशनल politics तो ऐसे नहीं चलती है। तो यहां पे इन्होंने बोला कि कासिम सुलेमानी को मारना ये बहुत ही बड़ा सेटबैक है। भाई पिछले साल जनवरी को ही तो 28 के 27 उड़ा दिया था ना, है कि नहीं, उड़ा दिया था यहां पे कासिम सुलेमानी को। और ये बहुत बड़ा एक स्ट्रैटेजिक सेटबैक है जब इन्होंने इंटरव्यू दिया था आयरिश टाइम्स को। और उसके बाद बर्न्स ने बोला कि जिस तरीके से मैरी योवनिच को हटाया गया है, जो कि एक करियर डिप्लोमेट थी, जिसको एकदम से जब ये यूक्रेन के एम्बेसडर थी 2019 में इनको हटा दिया गया था। तो यहां पे डेमोक्रेट्स ने ये बोला था कि देखिए डोनाल्ड ट्रंप ये सब काम इसीलिए कर रहे थे ताकि Joe Biden, तो आपको पता ही है 2019 आते आते ये ऑफिशियल था कि Joe Biden, Joe Biden और बर्नी सैंडर्स में काफी कड़ा मुकाबला था। बर्नी सैंडर्स ने स्टेप डाउन किया, Joe Biden प्रेसिडेंट के लिए नॉमिनेट हो गए। तो बहुत कोशिश की डोनाल्ड ट्रंप ने कि Joe Biden को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया जाए, मतलब एक तरीके से उनकी इमेज, बहुत कुछ हुआ, ठीक है। अब Joe Biden भी पीछे नहीं थे, Joe Biden भी लगातार ये कोशिश कर रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप, ये politics है, ये चलता ही रहता है। तो यहां पे डेमोक्रेट्स ने इलेक्ट किया था, ये आरोप लगाए थे कि इनको यूक्रेन से इसीलिए हटाया गया है ताकि बाइडन और इनके बेटे हंटर बाइडन जो है यूक्रेनियन एनर्जी कंपनी में, मतलब जो इनकी हिस्सेदारी थी उस पर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर सके, इसीलिए ही हटाया गया था, क्योंकि जब तक ये थी तब तक ऐसा कुछ था नहीं। लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप किसी देश में अपना नुमाइंदा, अपना डिप्लोमेट भेज देंगे तो वो उनको फायदा करेगा, तो इसलिए हटाया गया था। उसके बाद दोस्तों इन्होंने अमेरिका, जो अमेरिका ने इराक पे जो इन्वेजन किया था और उसके बाद सद्दाम हुसैन को फांसी पर लटका दिया गया था। एक किताब है दोस्तों सद्दाम हुसैन के आखिरी जो 12-13 दिन थे, मतलब जब वो उनको फांसी पे लटकाए जाने वाला था, सद्दाम हुसैन क्या कर रहे थे? आपको बता दूं कि सद्दाम हुसैन के रक्षा में शायद, यार मैं थोड़ा भूल रहा हूं, 300, मतलब जो उनके सिक्योरिटी थी, जो सिक्योरिटी थी जो सद्दाम हुसैन के साथ थी, वो रोने लगे थे। आपको पता है जब सद्दाम हुसैन को फांसी दी गई, क्योंकि सद्दाम हुसैन, भैया देखो जो ये लीडर्स होते हैं ना, सद्दाम हुसैन बहुत शातिर थे, आपको पता ही है, बहुत शातिर इंसान था वो, और जिस तरीके से उसने कत्लेआम किया ये तो सभी को पता है। लेकिन अगर आप सद्दाम हुसैन से मिलते, आप उनकी पूजा करने लगते, वो ऐसे मिलते थे, अरे इतने गर्म जोशी से, अरे आप आए हैं, आइए हम आपके बाहर छोड़ के जाएंगे, ऐसे मिलते थे। सद्दाम हुसैन के जो सिक्योरिटी गार्ड जो कि अमेरिकन थे, 100 से 200, वो रोने लगे थे। जो उनका लीडर था, जो सिक्योरिटी गार्ड का हेड था, उसने इस्तीफा दे दिया था जब सद्दाम हुसैन को फांसी लटकाई गई थी, क्योंकि सद्दाम हुसैन लास्ट टाइम तक उनको यह लगा था कि मुझे फांसी तो नहीं दी जाएगी, ठीक है। और सद्दाम हुसैन को जब फांसी लटकाने गए वो, तो वहां पे भी वो बोल रहे थे, एक आदमी से उन्होंने बोला, मतलब जो वहां पे सिक्योरिटी का वो था, कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड की क्या हाल है। अब आप देखिए किसी इंसान को फांसी हो रही है, आप मेंटल उसकी सिचुएशन देख रहे हैं, एक इंसान को फांसी हो रही है और वो ये बोल रहा है, मतलब क्या बताऊं मैं। तो इसीलिए सद्दाम हुसैन को जब फांसी पे लटकाया गया, देखिए ये पूरी दुनिया ने बोला था कि ये डिसीजन जो है वो गलत साबित हो सकता है, ये गलत साबित हुआ, क्योंकि जिस तरीके से इराक में जब सद्दाम हुसैन थे, देखिए सद्दाम हुसैन तो एक मतलब हत्यारे तो थे ही, वो बहुत ज्यादा हत्याकांड उसने चलाए हैं, ये तो बिल्कुल वॉर हत्याकांड। सद्दाम हुसैन का जो बेटा था उदय हुसैन, वो तो पूरा ही पागल था। वो जिस उसकी स्टोरी आप देखेंगे तो आपकी रूह कांप जाएगी। वो जिस तरीके से बदतमीजियां करता था, किसी को भी मार देता था, किसी की किसी भी औरत को उठा लेता था, उसका बलात्कार करके वो फेंक देता था। आप उसकी story the devil's the devil's double, ये आप मूवी देखिएगा, और इस पर किताब भी है, ठीक है। तो वहां पे बताया है कि किस तरीके से पागलपंती वाली हरकत करता था उदय हुसैन, जो कि सद्दाम हुसैन का छोटा बेटा था। तो पागल तो सद्दाम हुसैन भी अपनी पर्सनालिटी को छुपाता था। तो अब यहां पे दोस्तों क्या है कि अमेरिका में, लेकिन फिर भी काफी हद तक जब तक सद्दाम हुसैन था तब तक स्टेबिलिटी तो थी। जैसे ही सद्दाम हुसैन को हटाया, अमेरिका ने इन्वेड किया इराक में, सब गड़बड़ हो गया। भाई आईसिस का जो उदय है वो इसीलिए तो क्योंकि अमेरिका ने इराक को इन्वेड कर दिया, और यहां फिर जैसे ही अरब स्प्रिंग हुआ आईसिस का उदय होने लगा, और इराक अभी भी बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल है। तो ये पहले ही वार्न कर दिया था 2002 में William Burns ने यह बोल दिया था कि अगर हम चीजों को सही नहीं करेंगे, इराक का जो इन्वेजन है अगर उसमें हमने एहतियात नहीं बरता तो यह खतरनाक हो सकता है, और हुआ भी साबित। अब दोस्तों ये जो डिसीजन है ये बड़ा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि Joe Biden एक ऐसे इंसान को चुना है जो लिबरल है, मतलब जो जो ईरान के साथ उसने न्यूक्लियर डील, फिर उसने इराक के बारे में ऐसे, कहने का मतलब ये है रशिया के साथ भी उसने अच्छे जो संबंध है वो स्थापित किए जब ये रशिया से एम्बेसडर थे। ये एक ऐसे इंसान है जो शांति की तरफ थोड़ा जाते हैं, ठीक है, वॉर ना हो, क्योंकि भाई देखो अगर अब युद्ध हुआ ना तो इसमें कोई जीतेगा नहीं। युद्ध जो है वो कन्वेंशनल टाइप से नहीं लड़े जाएंगे, वॉर बिल्कुल चेंज हो चुका है क्योंकि अब न्यूक्लियर वेपन्स आ चुके हैं, अब आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ चुका है, अब आपकी साइबर वॉरफेयर आ गया है, तो अब पूरी तरीके से युद्ध का खेल ही बदल गया है। हम पहले लाठी डंडा तलवार लेके पहले एक साइड या तो जीतती थी या हारती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब कोई भी नहीं जीतेगा।
दोनों साइड की हार होगी। तो इसीलिए एक ऐसे लीडर्स की जरूरत है तो शांति स्थापित करें। तो ये वैसे जो इन्होंने अभी तक काम किया है ये वैसे लग रहे हैं। देखेंगे दोस्तों फिलहाल आगे क्या होता है। 12,700 सब्सक्राइबर है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, आप यही ज्वाइन करिएगा, ये ऑफिशियल है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। दिस इज सिद्धांत अग्निहोत्री।